नमस्कार इस वीडियो में हम जानेंगे मद्दान दिवस में हमें क्या-क्या आवशक तैयारियां करनी होती है कौन-कौन से घोशनाय करनी होती है कौन-कौन से प्रपत्र भरे जाने होते हैं उसका एक संक्षव वेवरा इस वीडियो में आपको मिलेगा मद्दान के इंदर पर आप मद्दान दिवस के एक दिन पूरो पहुँचेंगे पहुचने के पश्चात वहाँ पर इस्थान का अच्छी तरह से अउलोकन कर लें सौ मीटर की दूरी जो मद्दान के इंदर से निर्धारित की जाएगी जहां पर किसी भी तरह का प्रचार प्रसार प्रतिवन्दित होगा उसका चिन्धांकन कर लें 200 मीटर की दूरी उसका भी चिन्धांकन कर लें जिसके बाहर ही जो अभ्यर्थी हैं वो अपना बूथ लगा सकते हैं इसके अलावा आप मद्दान के इंदर के भीतर का निरिक्षन करें कहां पर आपको बूथ बनाना है बूथ ऐसी जगह बनाएं जहां कोई खुलक शेत्र ना हो ताकि मद्दान की गोपनिता पूरी तरीके से बनी रहे मद्दान प्रकोष्ट में पर्याप प्रकाश व्याउस्था होनी चाहिए ताकि मद्दाताओं को मद्दान करने में किसी तरह से कोई असुईधा का सामना ना करना पड़े यह ध्यान रखेंगे कि वीवी पैट पर किसी भी तरीके का कोई तीवर प्रकाश वाला बल्ब सीधे रूप से ना प्रकाशित होता हो मद्दान दिवस को आप सर्व प्रथम मद्दान के इंद्र के बाहर सूचना फलक पर प्रारूप साथ का निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यरतियों की सूची चस्पा करेंगे उस मद्दान के इंद्र में आने वाले निर्वाचन छेत्र का चिनहंकन करने वाला सूची प्रकाशित करेंगे जो मद्दाता इस मद्दान के इंद्र में मतदान करेंगे उनकी सूची आप उस सूचन प्रारंब करना है मौकपोल प्रारंब करने के लिए यदि 90 मिनट के समय में कोई भी अभ्यर्थी या अभिकरता नहीं आया है तो आप अधिक्तम 15 मिनट उन्तिजार करेंगे 15 मिनट के बाद यदि कोई अभिकरता या अभ्यर्थी नहीं आता है तो आप मौकपोल की प्रक्रि से प्राप्त डेटा का सी उ से प्राप्त रिजल्ट का आप विवीपेट पेपर स्लिप से मिलान करेंगे विवीपेट पेपर स्लिप से मिलान करने के पश्चाथ पीठा सीन अधिकारी की रिपोर्ट का भाग एक मॉक पोल का सर्टिफिकेट आप भरेंगे उसमें सभी उपस् इस काम को करने के लिए आपको CRC की प्रक्रिया आपनानी होगी अर्थात मद्दान कराने के परशाथ close बटन दबाएंगे सारी डिस्प्ले को goes off होने देंगे उसके बाद result बटन दबाएंगे सारे result के डिस्प्ले होने के परशाथ जब मशीन का डिस्प्ले सेक्शन बंद हो जाए उसके पश्चाथ आप clear बटन दबाएंगे सारा जो मॉक पॉल डेटा है उसको clear करेंगे clear करने के साथ साथ ही आपको vipat में जो मॉक पॉल की परचिया निकली है जिसमें vipat की self test slip भी होंगी उन सब के पीछे मॉक पॉल slips की एक stamp लगा करके आप उसके लिए दिये गए काले लिफाफे में रख करके उसको seal करेंगे और उसके उपर pink paper seal लगा करके उसको seal करेंगे ये काम अनिवार रूप से करना है अन्यथा आपको counting के दिन में बहुं सारी समस्याइं होंगी और उसके लिए आपको अनुशाफनात्मक करवाही का भी भागी बनना पड़ सकता है वास्तविक मद्दान प्रारम्ब होने के ठीक पहले आपको मद्दान के इंदर में उपस्थित सभी अभिकरताओं के साथ एक घोशना करनी होगी जो लोग प्रतित अधिनियम 1959 की धारा 128 के अधिन होगी इस घोशना में आप मद्दान की गोपनीता बनाये रखने के संबंद में एक शपत लेंगे किसी भी इस्तिती में मद्दान की गोपनीता भंग नहीं होनी चाहिए तत पश्चात आप विविपैट के ड्रॉप बॉक्स को दिखाएंगे उसमें किसी भी तरह का अब कोई स्लिप नहीं होना चाहिए ठीक इसी तरह से कंट्रोल उनिट के क्लियर बटन के को दबा कर आप दिखाएंगे कि किसी भी अभ्यर्थी के लिए कोई भी वोट इसमें नहीं डला हुआ है तत पश्चात आप विविपैट के ड्रॉप बॉक्स को और कंट्रोल उनिट के रिजल्ट सेक्शन को सील करके वास्तविक मद्दान प्रारंब करेंगे पीठा सी नधिकारी की गोशना का भाग एक भी आपको भरना होगा जिसमें ये बताया जाएगा कि मॉकपोल के सारे डेटा को कंट्रोल उनिट से डिलीट कर दिया गया है विविपैट के ड्रॉप बॉक्स को निर्धारित प्रक्रिया का पालन करते हुए काले लिफाफे में सील कर दिया गया है साथ ही सभी अभिकरताओं को आप दिखाएंगे कि निर्वाचक नमावली की चिन्हित प्रती में पोस्टल बैलेट और निर्वाचन करतवे प्रमान पत्र से वोट डालने वाले मद्दाताओं के अलावा अन्य किसी भी तरह का कोई निशान नहीं लगाया गया है इसी तरह से प्रारूप सत्रा का मद्दाता रेजिस्टर को भी आप सभी अभिकरताओं को दिखाएंगे कि इसमें किसी भी तरीके से किसी भी अभ्यर्थी या मद्दाता के वारे में कोई भी विवरण पहले से ही दर्ज नहीं है ये सारे दस्तावेजों को दिखाने के पश्चाथ आप पीठा सीन अधिकारी की घोषना का भाग एक भर करके सभी अभिकरताओं के हस्ताक्षर लेंगे और स्वयम भी अपने हस्ताक्षर करेंगे जिन अभिकरताओं ने ऐसे घोशना पत्र पर हस्ताक्षर करने से इंकार किया उसकी भी जानकारी आपको रखनी होगी अब आप वास्तविक मद्दान प्रारंब करने के लिए तैयार हैं वास्तविक मद्दान की पूरी प्रक्रिया आप निर्धारी समय में पूरा करेंगे इस बीच किसी भी तरह की कोई समस्या आती है तो इसके रिप्लेसमेंट के प्रोटो काल को फौलो करते हुए आपको पीठाजी न अधिकारी की गोशना का भागदो भी भरना होगा मशीन रिप्लेस्मेंट से संबंधित मद्दान समाप्त होने के पश्चाथ आपको क्लोज बटन दबाना अनिवार यह होगा क्लोज बटन दबाने के पश्चाथ अब उस मद्दान मशीन में किसी भी तरह से मद्दान की कारवाही नहीं की जा सकेगी जब आपके मद्दान के इंदर का आखरी मद्दाता मद्दान कर ले या कोई भी मद्दाता नहीं है और मद्दान के लिए समापती के लिए नरधारित समय संपन्न हो चुका है तब आप close बटन दबाएंगे close बटन दबाने के लिए आप result section जो की आपने mock pole के पश्चा seal कर दिया है उसके उपर एक rubber का cover लगा हुआ है उस cover को हटाएंगे और उस cover में दिये गए चेद से उंगली को घुसा करके आप close बटन को दबाएंगे close बटन दबाना भी उतना ही आवश्चक है जितना की मशीनों की sealing करना और अन्य प्रक्रिया इसको किसी भी स्थिती में नहीं भूलेंगे close बटन दबाने के संबन में पीठा सीन अधिकारी की सारी और प्रफ़क्र आपको प्रदान किये जाएंगे और सासथ पीठा सीन अधिकारी की हेंड़बूक में भी ये आपको मिल जायेगा Close बटन दबाने के पस्चात आप रिकार्ड किये गए मतों का लेखा त्रू रूप सत्रा बाग का भाग एक भरेंगे जिसमें आप उस मद्दान के इंद्र में कुल उप्योग किये गये मशीनों और अन्य जानकारियां भरेंगे इसमें सभी उपस्थित मद्दान अभी करताओं के हस्ताक्षर कराएंगे आप खुद भी हस्ताक्षर करेंगे और इसकी एक-एक प्रती सभी उपस्थित मद्दान अभी करताओं को प्रदान करेंगे प्रदान करने के साथ उनकी पावती भी लेना आपके लिए आवश्यक है मद्दान समाप्ती के पश्चात आपको मद्दान मशीनों को सील करना होगा सील करके उनको उनके केरिंग केस में रखना होगा ये अवश्य रूप से ध्यान रखेंगे कि जब मद्दान आपका समाप्त हो जाए तो control unit का switch off करके आप सारे connection को disconnect करेंगे साथ ही vivipat से उसके power pack को बाहर निकाल देंगे vivipat के power pack को बाहर निकालने के पस्चाथ ही vivipat को उसके carrying case में रखेंगे पीठासी नधिकारी को जो भी मद्दान अभिकरता वहाँ पर आएंगे उनको प्रवेश पास भी जारी करना होगा उनकी widget sheet का लेखा जोखा भी रखना होगा पीठासी नधिकारी के लिए एक महत्पूर्ण दस्तावेज होता है पीठासी नधिकारी की diary मद्दान दिवस में मद्दान के इंद्र में होने वाली सभी महत्पूर्ण घटनाओं का विवरण आपको इस डायरी में लिखना है समान्यता यह देखा जाता है कि पीठासी नधिकारी की diary मद्दान समापती के बाद आखिर में भरी जाती है जिससे बहुत सारे विशेश तत्य छूटने की संभावनाय रहती है किसी भी इस्तिती में ऐसा आप नहीं करेंगे जब जब जो जो घटनाय जिस समय पर होती जा रही है ततकाल उसी समय पिठासी नधिकारी की diary में आप उसका विवरण दर्ज करते जाएंगे उसके संभन में जो की गई कारवाही है उसका विवरण आपको ततकाल ही दर्ज करते जाना है किसी भी समय में इस सिती में आप अंतिम समय का इंतिजार नहीं करेंगे हर घंटे जब भी वो घटना हो रही है आपको जानकरियां भरते जानी है दो-दो घंटे की रिपोर्ट भी आपको निर्धारित समय में ही पिठा सिन्य अधिकारी की डायरी में नोट करते जाना है आपके मद्दान केंदर में दृष्टी बाधित और शितलांग व्यक्ति भी मद्दान करने आएंगे जो किसी व्यक्ति की सहता से मद्दान करेंगे उनके लिए उनकी घोष्टना और उसकी ऐसे मद्दाताओं की सूची आपको तयार करनी होगी आपके यहाँ अनुपसित, इस्थानंतरित और मृत मद्दाताओं की सूची में से भी कुछ मद्दाता मद्दान करने आ सकते हैं उन सारे मद्दाताओं के लिए भी आपको एक घोशना पत्र भरना होगा और उस घोशना पत्र के सांसाथ आपको सूची भी तैयार करनी होगी इसी तरह से कुछ केस ऐसे हो सकते हैं जिसमें 49MA उन मामलों में भी आपको एक घोशना पत्र लेना आवश्यक होगा कुछ ऐसे बदाता भी आपके मद्दान केंदर में आ सकते हैं जिनके निर्धारित अरहता आयू के संबन में आपको किसी तरह की शंका होती है उस शंका की इस्थिती में आप उनको मद्दान से वंचित नहीं करेंगे लेकिन आप उनकी आयू के संबन में एक घुशना जरूर लेंगे मद्दान संपन होने के पश्चात आप अपने लिए निर्धारित वहन से ही सामगरी वापसी केंदर पर वापस आएंगे अन्य किसी भी साधन का उपयोग आप किसी भी इस्थिती में नहीं करेंगे और किसी भी इस्थिती में आपके सील बंद इवियम्स और विविपैट्स को किसी अन्य की कस्टडी में नहीं देंगे आप अपनी ही अभिरक्षा में वापसी केंदर तक ला करके वापसी काउंटर में इसको स्वयम जमा करेंगे मद्दान समागरियों को वापसी केंदर में जमा करने के लिए आपको कुल 6 पैकेट बनाने होंगे इसका पूरा विवरन पीठासी नदिकारी की पुस्तिका में मिल जाएगा संक्षिप्त रूप में पीठासी नदिकारी की पुस्तिका के अनुलगनक 22 में इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी कुल आपको 6 packet बनाने हैं जिसमें प्रथम packet EVM कागजाद से संबंधित होगा EVM से related जो भी दस्तवेज आप तैयार करेंगे वो पहले packet में होगा दूसरे packet में scrutiny से संबंधित दस्तवेज रहेंगे तीसरा packet सामेधिक प्रपत्रों का packet होगा और चौथा packet आज सामेधिक प्रपत्रों का packet होगा पांचवे packet में आप पुस्तिका, निर्देश और अन्य दस्तवेज आप रखेंगे और छठवे packet में अन्य सामागरिया, स्टेशनरी इत्यादी जो आपको दी गई हैं उनको रखेंगे इस तरह से 6 packet में रख करके आप सामागरियों को वापसी के इंदर में जमा करेंगे आशा करता हूँ, इस वीडियो में बताया गये तत्य आपको मद्दान के इंदर में सहायक होंगे अधिक जानकारी के लिए आपको पीठसी नधिकारी की हस्त पुस्तिका का अध्ययन अच्छी तरह से करना चाहिए उसमें दिये गए सभी निर्देशों का अक्षरश्रह पालन आप सुनिशित करेंगे आपको बहुत बहुत शुब कामना है और आपका बहुत बहुत धन्यवाद